हेलो जी स्वागत आप सब का मेरे एक नए वीडियो में और पिछली मेरी जो वीडियो थी उस वीडियो पे आप लोगों ने इतना अच्छा रिस्पोंस दिया इतना अच्छा रिस्पोंस दिया कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा मैं बहुत जादा हैपी हैपी फिल कर रही क्योंकि मेरे किसी भी चैनल पे अब तक इतना अच्छा रिस्पोंस नहीं आया था और इतने कम दिनों में बिल्कुल भी नहीं आया था ऐसा बहुत टाइम से मैं अलग-लग जगे पर काम कर रही थी बट मुझे समझ नहीं आ रहा था कि लोग क्या देखना चाहते हैं लोग किस टाइब की चीज़े देखना चाहते हैं किस टाइब की चीज़े लोगों को पैसंद आ रही हैं वो मैं अब तक नहीं समझ बारे थी और इसी लिए मैंने इस वाले चैनल पे अब की बार सोचा था चैनल तो मेरा काफी टाइम से है बट इस पर मैं रेगुलर वीडिय नहीं आ रहा था उस पर मैं ट्राइ कर रही थी अलग लग चीज़ें मैंने यह सोचा था कि मैं अलग अलग टाइब की चीज़ें इस पर डालते हूं देखते हूं कि किस पर अच्छा रिस्पोंस मिलेगा तो आगे चलके मैं उसे में कॉंटिनु करूंगी बट मुझे कोई कोई रिस्पोंस नहीं मिल रहा था और मैं बहुत ज़रा नेगिटिव हो गए थी चीज़ों को लेके कि कोई रिस्पोंस नहीं मिल रहा है और में भी लोग देखना नहीं चाहते या यह मेरे लिए नहीं है इस टाइप की थोट मेरे दमाग में आने लग गए थी और मैंने स चल जाएगा कि अगर कोई प्रिस्टोरेज बोक्स वाले थी और उस पर इतना पोजिटिव रिस्पोंस दिया कि मुझे अब तक ऐसा हो रहा है मतलब एक अलग टाइप की खुश्री हो रही है, जो मैं बता नहीं सकते हूँ, मैं भी जो लोग वीडियो बनाते होंगे, वो समझ पाएंगे इस चीज को, बाकी लोग साइध ना भी समझ पाएं, बट मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, और अभी मैंने सोचा कि फिर उस अच्छा रिस्पोंस आया, तो मैंने एक वीडियो और डाली, जिसमें दो-चार प्रोडेक्ट ही मेरे, जो मैंने मिशों से मंगवाए थे, बाकी तो मेरे इदर उदर से लिए वे थे, बट फिर भी मैंने उस पे उसी टाइप का टाइटल डाला, और उस तरह से ही मैंने डा आज 400 लोगों ने किया कर 4000 होंगे, पर सु 4 लाख भी हो जाएंगे, तो इसलिए पोजिटिव वे में सोचके, पोजिटिव वे में ही मैंने सोचा कि आगे भी मैं इसी टाइप का कॉंटेंट ले के आऊंगी, मैं भी लोगों को खोल वीडियो, शोपिंग वाले, मिसो से रि रही हैं, क्योंकि मेरे इन दोनों वीडियों पे अच्छे व्यू जा रहे हैं, अच्छा रिस्पोनस आरहा है, बाकी जो मैंने डाले थे, उनके क्ने कोई खास रिस्पोनस नहीं आया था, मैंने लाइव भी करके देखा, मैंने वीडियो डालके देख available वाले बीडाले, तो आज का वीडियो भी मेरा इसी से रिलेक्टिड होने वाला है, जो कि मैंने कुछ सैंडल्स मंगवाए थे अपने लिए, कुछ फ्लेट हैं, उसमें कुछ हील है, जो अभी कुछ दिन पहले मैरे इस दिगर में मैंने तब मंगवाए थे, तो मैंने सोचा कि चलो, ये वाले वीडियो भी में आप लोगों के साथ सेर करते हूं, जिस टाइप से आप लोगों ने पिछले मेरे वीडियो पे, मुझे इतना अच्छा रिस्पॉंस दिया है, लोगों का interest जिस चीज में होगा मैं वही चीज पर वीडियो बनाऊंगी और मैं उसी चीज को आप लोगों के साथ share करूँगी तो यहाँ पर मैं अपनी flats बगेरा हैं वो आप लोगों को दिखाते हूं सारे की सारे और सब का मैं price भी साथ में mention कर दूँगी और इनका link भी मैं आप लोगों के साथ share करूँगी मुझे तो 2-3 महीने हो गया साथ मैंने January या February में इनको खरीदा था बट यह अब भी मिल जाएंगे आपको इनका link मैं आप लोगों को provide करवा दूँगी और अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे मुझे कहीं पर सुधार करना चाहिए कुछ और इंप्रूव करना चाहिए तो आप वो राय भी अपने दे सकते हैं यहां पर यह सारी की सारी सेंडल और हील्स अभी माप लोगों के साथ share करने वाली हूं दिखाने वाले हूं कि मैंने किस किस टाइप के मंगवाई थी और यह कैसी लग रही थी बिल्कुल जैनुएन वाला feedback दोंगी माप लोगों को क्योंकि दो तिन महीने हो चुके हैं तो अब तक तो मैंने इनको अच्छे सी यूज करके भी देख लिया है तो अब तक कोई complaint नहीं आई है अब तक इन में कोई भी ऐसा मतलब नहीं हुआ जैसे होता होता ना कि खराब निकल गई हो अब तक मेरे प्रोडक्ट जितने भी थे सैंडल बगएरा या और भी चीज़ें जो मैंने मंगवाई हुई है सब की सब मेरी बहुत अच्छे निकली है अब तक कोई complaint नहीं आई है और मैंने gift भी की थी एक दो चीज़ें दरोज़ोर लोगों को तक मुझे कोई complaint नहीं की कि उनको अच्छा नहीं लगा या ये जो yellow वाले आप देख रहे हैं ये मैंने अपने हल्दी outfit के साथ मंगवाई थी मेरा white और yellow color का हल्दी का outfit था और उसके साथ मैंने yellow color में heel मंगवाई थी जो की बहुत अच्छी थी और सबसे बड़ी बात ये है कि मुझे 41 आता है और इनके पास 42 तक साइज मुझे मिल गया था तो कुछ में मैंने 41 साइज मंगवाय था और कुछ में मने 42 में मंगवाय थी । क्योंकि 41 थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं भी थोड़ा सा मुझे साइज छोटा पड़ रहा है या थोड़ा सा मेरा पैर बाहर निकल रहा था तो इसलिए मैंने फिर 42 में मंगवाया था दो या तीन में मुझे 42 मिल गया था बाकी 41 में मिला था बट 41 में मिला था वो भी मुझे ठीक ठाक आ रहा था साइज ऐसे कोई प्रोब्लम नहीं थी कि बहुत ज़्यादा बाहर निकल रहा है पैर बहुत ज़्यादा छोटा लग रहा है ऐसा कुछ नहीं था 42 में भी मुझे 41 में भी मुझे ठीक आ गया था ये वाले जो है ये 41 में थी आप देख सकते हैं थोड़ा सा हो है जो कि लहंगे वगएरा के निचे इतना दिखाई नहीं दे रहा था तो मैंने पहन लिया था क्योंकि सूट वगएरा पहनते हैं या फिर चुड़ीदार कुछ पहनते हैं तो उसमें आपकी एडियां दिखती होती हैं लेकिन लहंगे में साड़ी में आपकी एडिय छुप जाती होती है तो इसलिए मैंने ले लिया था 41 में भी और मैंने सोचा कि चलो बाद में जब वेट कम हो जाएगा या फिर थोड़ा सा खुल जाएंगी अभी न्यू न्यू है थोड़ा पहनने के बाद थोड़ी से खुल जाते होती है तो फिर आपको comfortable हो जाएगा ये 42 वाले देखिए मुझे बिलकुल fit आई है इसमें कोई पैर बाहर नहीं निकल रहा था और इसकी fitting बहुत अच्छी थी और ये इतनी ज़्यादा comfortable थी न बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा कि मैं आराम से चल पा रही थी बच्चे को उठा के भी मुझे कोई problem नहीं हो रही थी इतनी ज़्यादा comfortable थी ये बहुत की साथ जीन्स की साथ साड़े की साथ आप किसी भी चीज की साथ पहन सकते हैं सब की साथ चल जाते हैं transparent होते हैं तो इनका तो कोई color का लफड़ा ही नहीं होता है पट ये भी मुझे 41 में ही मिली थी 42 में नहीं मिली और मुझे बहुत अच्छी लग रही थी इसलिए मैंने के ले ली थी कि ये एक तो मुझे चाहिए ही क्योंकि हर किसी की साथ चल जाते हैं सोचना नहीं पड़ता जब आपको कुछ समझ नहीं आ रहा हो तो आप इस टाइप की चीज लो और पहन के चल दो ये वाले मुझे थोड़ी सी नहीं समझ आ रही थी क्योंकि मेरे जो आगे की तरफ ये जो उंगलिया निकल रही थी मेरी ऐसे हो रही थी वो मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रही थी और इसलिए मैंने इसको वापिस कर दिया था वो वाले मैंने रखे नहीं थी ये वाले मैंने रखे थी ये वी मेरी 41 में थी और इसके साथ में एक और भी अच्छे से आता है इसमें आगे देख रहे हैं आप कितने सारी जगह हैं इसका ये वाला जो कलर है ब्राउन वाला ओफ फाइट कलर था ये तो सब लोगों को इतना पसंद आया था और ये मैंने रात के तीन बजे ओडर की थी उस टाइम पे मुझे ये ओनली ये मुझे 123 में मिली थी और इसी के साथ फिर मैंने वो दूसरे वाला कलर भी ओडर कर दिया था क्योंकि ये मुझे only 23 में मिल रहा था काफी अच्छे प्राइज पर मुझे मिल गी थी इसलिए मैंने ये ले ली थी और आज की वीडियो में स्रफ इतना ही मिलते एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाय टेकर और आपकी बार जितने लोग भी मेरी वीडियो देखे प्लीज कोमेंट करके जरूर बताना आप को कैसा लगा अगर कोई कमी कुछ भी हो तो वो भी आप बता सकते हैं और जिन लोगोंने मेरा लास्ट वीडियो देखा मुझे इतना एप्रिसेट किया मेरे वार्क के लिए उन सब को थैंक यू दिल से सुक्रिया